अस्सलाम वालेकुम क्लास, आज हम स्टार्ट करेंगे टेंथ साइंस फिज़िक्स का चैप्टर नंबर इलेवन, जिसका नाम है Sound. जैसे कि क्लास आपको पता है कि Sound का क्या मतलब है, Sound का मीन्स है आवाज़। अब Sound Waves हमारा पहला टॉपिक है। जैसे कि पहले टॉपिक में जो है वो आपको दो चीज़ों की रिक्वायरमेंट है। Sound की प्रोडक्शन के लिए हमें दो चीज़ें जो हैं वो रिक्वायर्ड होती हैं। फर्स्ट वन जो है वो हमें मीडियम रिक्वायर्ड होता है, second one vibrating body required होती है। जब तक जो है वो हमारे पास मीडियम नहीं होगा, वाइब्रेटिंग कोई बॉडी नहीं होगी, Sound Waves की प्रोडक्शन नहीं हो सकती। Sound Waves की प्रोडक्शन के लिए मीडियम की रिक्वायरमेंट कैसे होती है? मिसाल के तौर पर जब हम बोलते हैं तो हमारी वॉइस जो है वो एक जगह से दूसरी जगह जो है वो ट्रांसफ़र होती है। अब वॉइस जो एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र होती है वो क्यों होती है? क्योंकि हमारे अगर रूम में हम बोल रहे हैं तो हमारे पूरे जो रूम में आवाज़ गूंज रही है, तो उसकी क्या रीज़न है? उसकी रीज़न ये है कि उसमें है एयर के पार्टिकल्स प्रेजेंट है। जो एयर है वो medium as a medium act करता है। सो Sound Waves की प्रोडक्शन में जो Sound Waves प्रोड्यूस हो रही हैं और आवाज़ जो है वो ट्रैवल कर रही है, वो मीडियम की वजह से ट्रैवल कर रही है जो कि एयर है। एयर के पार्टिकल जो हैं कि उसको जो है वो एक जगह से दूसरे का जो है ट्रांसफ़र करते हैं। नेक्स्ट है वाइब्रेटिंग बॉडी। किसी भी Sound Waves को प्रोड्यूस करने के लिए वाइब्रेटिंग बॉडी का होना बहुत ज़रूरी है। अब वाइब्रेटिंग बॉडी का क्या फंक्शन है? वाइब्रेटिंग बॉडी का फंक्शन ये है कि जस्ट सपोज अगर अगर मैं बोल रही हूँ तो it means कि मैं जो हूँ वो as a vibrating body act कर रही हूँ। अगर जो है मैं बोलूँगी नहीं तो मेरी वॉइस जो है वो आगे जनरेट, आगे ट्रैवल ही नहीं हो सकती, आगे जो है प्रोपगेट ही नहीं कर सकते। सो it means के Sound Waves की प्रोडक्शन के लिए मीडियम का और वाइब्रेटिंग बॉडी दोनों का होना जो है वो बहुत ज़रूरी है। Sound जो है वो प्रोड्यूस होती है बाय वाइब्रेटिंग बॉडी। किसी भी वाइब्रेटिंग बॉडी से Sound प्रोड्यूस होती है। Due to vibrations of body, जैसे ही जो है बॉडी हमारी वाइब्रेट करती है, जो एयर जो है जो कि हमारे रूम में इर्द गिर्द प्रेजेंट है वो भी क्या होना शुरू हो जाती है, वो वाइब्रेट करना शुरू कर देती है, जिसकी वजह से हमारी ईयर में जो है वो हमें वॉइस की जो है वो सेंसेशन, उसका एहसास पैदा होना शुरू हो जाता है। अब इसकी एग्जांपल्स की जानिब मूव करते हैं। फर्स्ट वन इसकी एग्जांपल है गिटार। अब गिटार में क्या होता है ना, guitar sound is produce due to the vibration of its strings. अब Sound क्या करती है, Sound इसमें प्रोड्यूस होती है जैसे ही उसकी जो है गिटार की जो स्ट्रिंग्स हैं जब वो वाइब्रेशन करती हैं तो जो है वॉइस जो है प्रोड्यूस हो जाती है। नेक्स्ट जो इसके एग्जांपल है वो है ह्यूमन बीइंग्स। अब ह्यूमन बीइंग्स में क्या होता है, ह्यूमन बीइंग्स में जो है वो एक कॉर्ड्स प्रेजेंट होते हैं that are called vocal cords. अब ये वोकल कॉर्ड्स क्या करते हैं, अगर हम बोलते हैं तो ये वोकल कॉर्ड्स की वजह से बोलते हैं।
Our voice results from the vibrations of our vocal cords. अगर हम बोलते हैं तो ये वोकल कॉर्ड जो है वो वाइब्रेट करते हैं, जिसकी वजह से हमारी वॉइस जो है वो एक जगह से दूसरे का ट्रांसमिट हो जाती है। थर्ड इसकी एग्जांपल है human heart beat. Human heart beat जो है वो भी क्या करती है, और जितने भी हमारे दूसरे ऑर्गन्स हैं जैसा कि जस्ट सपोज हमारे लंग्स वगैरह हैं वो भी Sound Waves को प्रोड्यूस करते हैं। और जो डॉक्टर्स हैं वो इस्तेमाल करते हैं स्टेथोस्कोप। ये स्टेथोस्कोप को वो इस्तेमाल करके जो है वो हमारी वॉइस हार्ट बीट को जो है वो सुनते हैं। सो ये सारी जो है वो एग्जांपल जो है वो Sound Waves की प्रोडक्शन की हैं कि Sound Waves जो है वो किस तरह से प्रोड्यूस होती हैं। अब हम अपने नेक्स्ट टॉपिक की जानिब मूव करते हैं। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है sound is produced by vibrating body. Sound जो है वो वाइब्रेटिंग बॉडी से प्रोड्यूस होता है। अभी हमने मीडियम और वाइब्रेटिंग बॉडी के ऊपर बात की थी। अब हम एक्टिविटीज़ एक्सप्लेन करेंगे कि किस तरह जो है वो Sound जो है वाइब्रेटिंग बॉडी से प्रोड्यूस होती है और किस तरह जो है वो Sound के लिए किसी मीडियम की ज़रूरत होती है। पहले हम डिस्कस करते हैं sound is produced by vibrating body. Sound जो है वाइब्रेटिंग बॉडी से कैसे प्रोड्यूस करेगा। अब जस्ट सपोज अगर हमने एक ट्यूनिंग फोर्क लिया है, लेबॉर्ट्रीज़ वगैरह में जब हम प्रैक्टिकल्स वगैरह करते हैं तो उसमें जो है वो ये ट्यूनिंग फोर्क इस्तेमाल होता है और ये एक रबर हैमर है। अब जब ये ट्यूनिंग फोर्क ये जो है वो जो इसकी साइड्स ये, ये एक यू शेप नुमा स्ट्रक्चर होता है और ये इसके जो साइड्स होती हैं इसको प्रोंग्स बोलते हैं, प्रोंग्स या आर्म्स भी बोला जाता है। जब ये ट्यूनिंग फोर्क का जो है वो इस रबर हैमर पर मारा जाता है तो ये ट्यूनिंग फोर्क क्या करता है, वो वाइब्रेशन स्टार्ट कर देता है। जैसे ही ट्यूनिंग फोर्क को हमने रबर हैमर पर स्ट्राइक किया तो जो है वो वाइब्रेशन स्टार्ट होना शुरू हो जाएगी। ट्यूनिंग फोर्क जो है वो it becomes to vibrate, ये वाइब्रेशन अपनी स्टार्ट कर देगा। We can hear the sound produced by the tuning fork by bringing it near our ear. और जब हम इस ट्यूनिंग फोर्क को अपने कान के करीब लेके जाएंगे तो हमें इस वाइब्रेशन, ये जो वाइब्रेशन प्रोड्यूस करेगा हमें वो सुनाई देंगी, जो ये वाइब्रेशन जनरेट करेगा। We can also feel the vibrations by slightly touching one of the prongs of vibrating tuning fork with a plastic ball suspended from a thread. अब जब हमने यहाँ पे देखा कि यहाँ पे जो है, जैसे ही हम वाइब्रेशन स्टार्ट हुई हैं, अब ये वाइब्रेशन हमें इन एक्चुअल नज़र नहीं आएंगी। जैसे ही ट्यूनिंग फोर्क हमने रबर हैमर पर मारा तो ये जो इसके प्रोंग्स है ये वाइब्रेशन स्टार्ट कर देंगे। अब हमें जो है ये जो है वो इसकी वाइब्रेशन जो है वो हमें नज़र नहीं आएंगी। अब क्या करेंगे, हम एक थ्रेड लेंगे, थ्रेड के साथ जो है वो हम लोगों ने एक स्टैंड ऊपर स्टैंड हैंग किया है, ये हमारा एक थ्रेड है, थ्रेड के नीचे हमने एक बॉल को हैंग कर दिया। अब ये बॉल क्या करेगी, अब ये बॉल जो है वो वाइब्रेशन स्टार्ट कर देगी। अब जैसे ही हम ये वाइब्रेटिंग ट्यूनिंग फोर्क को इसके करीब लेकर आएंगे, अब बॉल जो है वो वाइब्रेट करके अपनी इस पोजीशन पे आ जाएगी। तो इससे हमें ये पता चला गया कि ये ट्यूनिंग फोर्क जो है वो वाइब्रेशन प्रोड्यूस कर रहा है।
उसके बाद नेक्स्ट जो है हम लोग क्या करेंगे, इसको मज़ीद जानने के लिए कि ये जो है ट्यूनिंग फोर्क में वाइब्रेशन क्या प्रोड्यूस हुई हैं, साउंड जो है वो किसी वाइब्रेटिंग बॉडी से प्रोड्यूस होती है या नहीं होती, इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए हम लोग जो हैं वो एक बीकर लेंगे या एक ग्लास ले लेंगे, उसमें हम वाटर फिलिंग कर देंगे। अब जैसे ही हम लोग इसको इसमें वाटर फिलिंग करेंगे तो क्या होगा, इसमें हम लोग जो वाइब्रेटिंग ट्यूनिंग फोर्क है वो इसमें हम इंसर्ट कर देंगे, इसमें डाल देंगे। अब जैसे ही हमने वाइब्रेटिंग ट्यूनिंग फोर्क को इसमें डाला तो पानी जो इसके अंदर पानी है और ये जो है वो वाइब्रेटिंग ट्यूनिंग फोर्क है, क्योंकि हमने जो है वो इस पर रबर हैमर पे इसको स्ट्राइक करके वाइब्रेशन प्रोड्यूस कराई है। अब जैसे जब हम इस पर स्ट्राइक करेंगे तो क्या होगा कि ट्यूनिंग फोर्क जो इसमें जब डालने से क्या होगा, पानी जो है वो स्प्लैशेस अपनी स्टार्ट कर देगा। पानी जो है वो splash, we will see the splash. तो हम लोग जो है वो स्प्लैश को देखेंगे। अब स्प्लैश क्या है कि छींटे, पानी जो है वो छींटे मारेगा। इससे हमें क्या पता चलेगा, इससे हमें ये पता चला कि जो है ये सब कुछ जो साउंड जो प्रोड्यूस हो रही है ये किसी भी वाइब्रेटिंग बॉडी की वजह से प्रोड्यूस हो रही है। हमने इसमें और इसमें इन सब एक्टिविटी में हमने यही जो है वो रिकग्नाइज़ किया है कि साउंड जो है वो किसी भी वाइब्रेटिंग बॉडी से जो है वो पैदा होती है। नेक्स्ट क्लास है sound require material medium for its propagation. Sound को जो है वो आगे जो है वो फैलने के लिए, प्रोपगेशन का मतलब है इशाअत करना, उसको आगे जो है फैलने के लिए जो है वो किसी मीडियम की ज़रूरत होती है। अब हम इसको एक एक्टिविटी से प्रूव करते हैं कि किस तरह जो है वो एक मीडियम की ज़रूरत होती है। इसके लिए हम एक बेल जार अपरेटस लेंगे। ये जो है वो हमारी एक इलेक्ट्रिक बेल है और ये वाला जो पूरा एक कंटेनर है this is called bell jar. ये बेल जार है, ये इलेक्ट्रिक बेल है। यहाँ से हमने दो वायर्स का कनेक्शन करके इसको पावर सप्लाई के साथ कनेक्ट कर दिया है और ये जो है वो एक वैक्यूम पंप है। अब जैसे ही हमने क्या करना है, पावर सप्लाई को हमने ऑन करना है तो क्या होगा कि इलेक्ट्रिक बेल जो है वो रिंगिंग जो है वो अपनी स्टार्ट कर देगी। अब इलेक्ट्रिक बेल जो है जैसे ही रिंगिंग अपनी स्टार्ट करेगी तो सबसे पहले उसका साउंड ऑफ the bell जो है वो क्या होगा, बहुत ज़्यादा लाउड होगा। अब साउंड ऑफ the bell जो है वो लाउड होने की वजह से जब हमने क्या करना है, जब पहले लाउड वॉइस इसकी जनरेट हुई है, फिर हमने क्या किया, वैक्यूम पंप की मदद से इसमें से जो एयर के पार्टिकल्स थे उसको हमने एलिमिनेट कर दिया, उसको बाहर निकाल दिया। जब हम एयर के पार्टिकल्स को बाहर निकाल देंगे तो क्या होगा कि sound of the bell starts becoming more and more feeble. तो साउंड जो, जो है बेल की वो जो है वो आहिस्ता आहिस्ता फीबल मतलब कम होती चली जाएगी एंड इवेंचुअली डाइज आउट, और आहिस्ता आहिस्ता जो है वो क्या हो जाएगी, वो फ़ौरन से ख़त्म हो जाएगी। Although the bell is still ringing, bell जो है हमारी स्टिल रिंग कर रही है, हमने पावर सप्लाई ऑन की हुई है, बेल को जो है वो स्टिल रिंगिंग हो रही है, लेकिन वैक्यूम पंप जब हमने एयर को निकाला तो क्या हुआ कि पहले जो है उसका उसकी वॉइस जो है वो कम हुई और फिर आहिस्ता आहिस्ता जो है वो ख़त्म हो गई।
When we put the air back into the jar, और फिर दोबारा से जब हमने दोबारा से एयर को इस बेल जार में दोबारा से फिल किया, we can hear the sound of the bell again, और हम दोबारा से बेल की आवाज़ को दोबारा से सुन सकते हैं। फिर इस एक्टिविटी से हमने ये कंक्लूजन निकाला कि sound require material medium for its propagation, के साउंड को जो है वो उसकी प्रोपगेशन के लिए किसी मीडियम की ज़रूरत होती है। यहाँ पे जो हमने मीडियम इस्तेमाल किया वो हमने एयर को इस्तेमाल किया है। एयर थी उसमें तो हमें उसकी रिंगिंग लाउड सुनाई दी। जैसे ही हमने इसको एयर को निकाला तो उसकी वॉइस जो है पहले वो फीबल हुई, कम हुई और फिर आहिस्ता आहिस्ता जो है वो डाइज आउट हो गई, आहिस्ता आहिस्ता जो है वो ख़त्म हो गई। सो इस एक्टिविटी से हमने ये कंक्लूजन निकाला कि साउंड जो है वो उसको किसी भी मीडियम की ज़रूरत होती है फॉर इट्स प्रोपगेशन, उसको आगे जो है ट्रैवल करने के लिए। अब नेक्स्ट हम मूव करते हैं longitudinal nature of sound waves क्या होती है। जैसे लॉन्गिट्यूडनल नेचर्स में हम दो पार्ट्स को डिस्कस करते हैं, कंप्रेशंस को एंड रेयरफैक्शंस को। ये हमने पहले भी कंप्रेशंस और रेयरफैक्शंस को डिस्कस किया था, लेकिन अब हम जो है वो इसको डिस्कस करेंगे कि vibration of tuning fork after striking with rubber hammer. जब हम ट्यूनिंग फोर्क का रबर हैमर से स्ट्राइक करते हैं तो उसके बाद जो है वो किस किस्म के हमें पैटर्न जो है वो मिलते हैं। हमें तीन किस्म के पैटर्न्स मिलेंगे। इसमें फर्स्ट वन जो है before the vibration of tuning fork, अगर अब अभी हमने वाइब्रेशन ट्यूनिंग फोर्क अभी नहीं स्टार्ट की तो इसकी डेंसिटी जो है वो क्या होगी, वो यूनिफॉर्म होगी। यहाँ पे ये लाइंस इंडिकेट ये कर रही हैं कि अभी इसकी वाइब्रेशन स्टार्ट नहीं हुई, ये इसकी डेंसिटी जो है वो क्या है, वो यूनिफॉर्म है। ये इसका ए पार्ट था या फर्स्ट पार्ट। उसके बाद जैसे ही हमने when the right prong of tuning fork moves from mean position O to B, जब इसका राइट प्रोंग ये वाला इसका आर्म जो है वो जब ओ से बी की जानिब मूव करेगा, it exert some pressure on the adjacent layer of air molecules and produce compression. तो ये क्या करेगा, प्रेशर क्रिएट करेगा, प्रेशर ज़्यादा हो जाएगा। प्रेशर ज़्यादा होने की वजह से जो है वो इसके पार्टिकल जो हैं वो आपस में एक दूसरे के करीबी जो है वो बाउंड होना शुरू हो जाएंगे। जैसे ही जो है वो क्या होगा, इसका राइट प्रोंग जो है ओ से बी की जानिब मूव किया तो क्या हुआ, इसने प्रेशर को एक्सर्ट किया जिसकी वजह से जो है वो क्या प्रोड्यूस हो जाएगा, कंप्रेशन प्रोड्यूस हो जाएगा। अब कंप्रेशन क्या होता है, जिसमें जो है जितने पार्टिकल्स की जो नेचर होती है उसमें पार्टिकल्स इन विच रीजन्स, जिस रीजन में वो फॉल कर रहे होते हैं वो क्लोजली टुगेदर होते हैं, वो एक दूसरे के जो है वो करीबी जो हैं वो जुड़ जाते हैं, बाउंड हो जाते हैं। कंप्रेशंस ये वाला देखें यहाँ पे डिस्टेंस ज़्यादा है और यहाँ पे डिस्टेंस जो है वो कम है। जब ये ओ से बी की जानिब मूव किया तो इसने प्रेशर एक्सर्ट किया जिसके उसे कंप्रेशन जो है वो प्रोड्यूस हो जाएंगे।
अब ये कंप्रेशन जो है वो in turn compresses the layer next to it and so on. ये कंप्रेशन जो है वो यहाँ प्रोड्यूस हुए, इसने जो है नेक्स्ट प्रेशर क्रिएट किया, next pressure, next and so on जो है वो इसमें प्रेशर जो है वो क्रिएट होने की वजह से जो है वो कंप्रेस लेयर जो है वो प्रेसिस होती चली गई। उसके बाद नेक्स्ट इसका थर्ड पॉइंट में हमने ये डिस्कस करना है, मोमेंट लेटर, कुछ देर के बाद the prongs begins to move from B towards O. फिर प्रोंग्स जो इसके आर्म जो है वो बी से ए की जानिब जो है वो मूव करना शुरू हो जाएंगे। अब क्या होगा कि प्रेशर जो है वो एडजेसेंट लेयर का क्या करना शुरू कर देगा, वो डिक्रीज़ करना शुरू हो जाएगा। और इसमें जो है जैसे ही वो डिक्रीज़ करेगा तो पहले प्रेशर इंक्रीज़ हुआ तो जो लेयर थी वो आपस में करीबी जुड़ गई, और जैसे ही प्रेशर डिक्रीज़ किया तो इनमें दोबारा से फासला आ गया, इसमें रेयरफैक्शंस प्रोड्यूस हो गए। इसमें पार्टिकल्स जो थे पहले क्लोजली टुगेदर थे, अब इसमें स्पेस अपार्ट आ गया, ये काफ़ी जो है वो डिस्टेंस पे हैं। तो जैसे ही जो है इनमें डिस्टेंस आ गया तो इट मीन्स इसमें क्या प्रोड्यूस हो जाएंगे, इसमें रेयरफैक्शंस प्रोड्यूस हो जाएंगे। अब ये रेयरफैक्शंस जो हैं वो क्या हो जाएंगे, ट्रांसफ़र हो जाएंगे air next to it on so on, ये जो है वो आगे ट्रांसफ़र होता चले जाएंगे। As the tuning fork move back and forth, जैसे ही ट्यूनिंग फोर्क जो है वो आगे पीछे मूव करेगा, series of compressions and rarefaction जो है वो इसमें प्रोड्यूस होते चले जाएंगे। उसके बाद distance between two consecutive compressions और रेयरफैक्शंस, जो डिस्टेंस होता है कंसेक्यूटिव कंप्रेशंस और रेयरफैक्शंस के दरमियान, उसको हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं वेवलेंथ के साथ कि दो जो हैं वो कंसेक्यूटिव कंप्रेशंस के दरमियान या दो कंसेक्यूटिव रेयरफैक्शंस के दरमियान जो फासला होता है उसको हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं वेवलेंथ के साथ। सो, इसमें हमने पढ़ा है कि longitudinal nature of sound waves क्या होती है, इसमें कंप्रेशन जो है वो किस तरह से प्रोड्यूस होते हैं। जब हमने ट्यूनिंग फोर्क को जो है वो वाइब्रेशन प्रोड्यूस करवाई तो कंप्रेशन एंड रेयरफैक्शन जो है वो कैसे प्रोड्यूस होंगे। जब ये ओ से बी की जानिब मूव करेगा तो कंप्रेशन प्रोड्यूस हो जाएंगे, प्रेशर इंक्रीज़ कर जाएगा। जब ये बी से ए की जानिब आएगा तो प्रेशर डिक्रीज़ कर जाएगा, इसमें रेयरफैक्शंस आ जाएंगे। कंप्रेशन में पार्टिकल जो हैं वो क्लोजली टुगेदर होंगे और रेयरफैक्शंस में वो स्पेस अपार्ट होंगे।